हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून, कैसे सभी? स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Login Study पर। तो फ्रेंड्स देखिए, आज नए टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं समास। पीटीटी का हमने देखिए पहले सिलेबस देखा था, उसमें से हमने देखिए तीन टॉपिक क्लियर कर लिए हैं। तीन टॉपिक क्लियर कर लिए, देखिए तीन टॉपिक कौन-कौन से क्लियर किए हैं। सबसे पहला टॉपिक हमने क्लियर किया था वर्ण विचार। कौन सा टॉपिक देखा था? वर्ण विचार का टॉपिक देखा था हमने, फर्स्ट टॉपिक। सेकंड टॉपिक देखा था देखिए संज्ञा और सर्वनाम का। किसका? संज्ञा और सर्वनाम का टॉपिक हमने सेकंड टॉपिक देखा था। नेक्स्ट भी टॉपिक देखा हमने देखिए थर्ड टॉपिक संधि। संधि से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखिए आपको बताए गए हैं सेशन में। और आज का हमारा टॉपिक है समास। आज का टॉपिक है हमारा फोर्थ टॉपिक कौन सा है? समास। तो इससे देखिए समास को हम देखिए किससे पढ़ेंगे, क्वेश्चंस के माध्यम से हम समास को पढ़ेंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। एक बार सेशन को स्टार्ट करने से पहले आपके जो भी फ्रेंड्स देखिए पीटीटी और Bstc की तैयारी कर रहे हैं, उनके पास एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। फिर बढ़ते हैं देखिए आज के सेशन की ओर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। क्वेश्चंस के माध्यम से देखिए हम समास देखने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस शब्द में करण तत्पुरुष समास है? आपको पूछा गया है किस शब्द में करण तत्पुरुष समास है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है करण तत्पुरुष समास कौन से ऑप्शन में है, यह आपको बताना है। इसमें करण तत्पुरुष समास कौन से ऑप्शन में है? जीवन दान में, पथ भ्रष्ट में, स्वर्ण पतित में या फिर गुण युक्त में। तो करण तत्पुरुष समास, अब करण तत्पुरुष समास की पहचान क्या होती है? तत्पुरुष समास में क्या होता है, जो कारक चिन्ह होते हैं, पहले आपने पढ़ा होगा कारक चिन्ह, कितने प्रकार के कारक चिन्ह होते हैं? आठ प्रकार के कारक चिन्ह होते हैं। जैसे कर्ता, कर्ता के लिए कारक चिन्ह क्या आएगा? ने। और कर्म के लिए क्या आएगा? को। और करण के लिए क्या आएगा? करण जो कारक चिन्ह है इसके लिए क्या आएगा? करण से। करण के लिए आया से कारक चिन्ह आता है। तो करण तत्पुरुष समास कौन सा है? अब इसका आपको देखिए समास विग्रह करना है। जीवन दान, जीवन का दान, जीवन दान का देखिए समास विग्रह होगा जीवन का दान। और पथ भ्रष्ट का समास विग्रह क्या होगा? पथ से भ्रष्ट, इसमें देखिए से आएगा, क्या आएगा? से आएगा। और स्वर्ण पतित, स्वर्ण पतित यानी स्वर्णों, स्वर्ण से युक्त पत्तों वाला ना, और गुण युक्त यानी गुणों से युक्त। तो करण तत्पुरुष समास किसमें है? ऑप्शन नंबर फोर में। गुण युक्त में कौन सा समास है? करण तत्पुरुष समास है। ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। क्वेश्चन नंबर दो है, लाजवाब शब्द में कौन सा समास है? आपको बताना है लाजवाब शब्द में कौन सा समास है। अब देखिए इसमें आ रहा है ला प्लस जवाब, ये इसमें शब्द बन रहा है ला प्लस जवाब। अब ला इसमें देखिए क्या आ रहा है, अवयव आ रहा है। क्या इसमें अवयव जोड़ा गया है? तो अवयव कौन से समास में आता है? देखिए तत्पुरुष समास में, बहुव्रीहि समास में, या फिर अव्ययीभाव समास में, या कर्मधारय समास में। तो देखिए अवयव कौन से समास में जोड़ा जाता है? अव्ययीभाव समास में। ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। क्वेश्चन नंबर तीन है, आस पास शब्द में कौन सा समास है? आपको बताना है आस पास शब्द दे रखा है और इसमें समास बताना आपको, द्वंद्व समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास या फिर तत्पुरुष समास। अब इसमें देखिए एक बार आसपास समास में क्या आपको कोई कारक चिन्ह नजर आ रहा है? कारक चिन्ह नहीं है तो देखिए तत्पुरुष समास नहीं होगा। या फिर आसपास शब्द में देखिए किसी का समूह नजर नहीं आ रहा है तो देखिए द्विगु समास भी नहीं होगा, और इससे कोई शब्द नहीं बन रहा तो कर्मधारय भी नहीं होगा। आस पास यानी देखिए आस का ये है आस और पास, इसमें देखिए आस का कोई अर्थ नहीं निकलता, पास का अर्थ निकलता है यानी पास में। तो ऐसे शब्दों में कौन सा समास होता है? देखिए इसमें द्वंद्व समास होता है। ऐसे शब्द होते हैं यानी जिनका एक का अर्थ निकले और दूसरे का अर्थ नहीं निकलता, उसमें कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास होगा गाइज। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। क्वेश्चन नंबर चार है, हीन भावना शब्द में कौन सा समास है? आपको बताना है हीन भावना शब्द में समास कौन सा है। अब इसमें देखिए हीन भावना यानी हीन का अर्थ भी निकल रहा है, हीन यानी बहुत बुरा और भावना का मतलब भाव, तो दोनों का अर्थ निकल रहा है। अब देखिए दोनों, दोनों यानी देखिए एक होता है, एक होता है प्रथम पद और एक होता है देखिए उत्तर पद, सॉरी देखिए एक होता है मुख्य पद और एक होता है उत्तर पद, यानी ये दोनों पद प्रधान कौन से समास में होते हैं? देखिए गाइस कर्मधारय समास में ये दोनों पद प्रधान होते हैं, मुख्य पद और उत्तर पद। तो हीन भावना दोनों शब्दों का अर्थ निकलता है तो देखिए इसमें होगा कर्मधारय समास, ऑप्शन एक राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच।
किस विकल्प में बहुव्रीहि समास है? आपको बताना है कौन से विकल्प में बहुव्रीहि समास है। पंचपात्र में बहुव्रीहि समास देखिए कौन से ऑप्शन में है, यह आपको बताना है। पंचपात्र, अब देखिए इसमें पांच पात्रों का समूह की बात की गई है। पंच मतलब अब देखिए किसी में जैसे द्वि आ जाए, त्रि आ जाए, पंच आ जाए, और ये क्या है पात्र, यानी पांच पात्रों का समूह है। तो इसमें तो देखिए ये कोई भी संख्यावाची शब्द आ जाए तो कौन सा समास होगा इसमें? द्विगु समास होगा। कौन सा समास होगा? द्विगु समास होगा। चतुर आनन यानी चार है आनंद जिसके, चार है आंखें जिसकी, तो इसका देखिए चतुरानन का समास विग्रह क्या होगा? चार है आनंद जिसके, और त्रिभुवन यानी तीन भवनों का समूह है, चतुर्युग यानी चार युगों का समूह है। तो बहुव्रीहि समास किसमें होगा? चतुरानन में। ऑप्शन देखिए टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छह, किस शब्द में करण तत्पुरुष समास नहीं है? तो अभी कारक चिन्ह बताए थे, कर्ता ने कर्म को करण से, करण के लिए कौन सा देखिए कारक चिन्ह आता है? से। से कारक चिन्ह आता है किसके लिए? करण के लिए। तो किसमें देखिए नहीं है, आपको बताना है करण तत्पुरुष समास किसमें नहीं है। नहीं है आपको बताना है। तो देखिए इसमें देखिए मन से माना, ये तो है मन से माना, इसमें तो करण तत्पुरुष समास है। ईश्वर से, ईश्वर से दिया हुआ देखिए इसमें भी करण तत्पुरुष समास है। तुलसी से कृत, इसमें भी करण तत्पुरुष समास है। और इसमें आएगा पद के लिए उचित, ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। देखिए इसमें के लिए आएगा, पद के लिए उचित इसका समास विग्रह होगा, तो ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर होगा। गाइस देखिए सेशन अच्छा लग रहा है तो सभी को एक बार सेशन को लाइक करना है, और आपके जो भी फ्रेंड्स ptet और Bstc की तैयारी कर रहे हैं उनके पास सेशन को शेयर भी जरूर करना है। नेक्स्ट है देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, किस विकल्प में कर्मधारय समास नहीं है? आपको बताना है कौन से विकल्प में कर्मधारय समास नहीं है। महात्मा में, काला सांप, गजानन या फिर नीलकमल। तो किसमें कर्मधारय समास नहीं है यह आपको बताना है। देखिए महान है जो आत्मा, इसमें तो कर्मधारय समास है। काला सांप, इसमें देखिए काला यानी सांप की क्या बताई गई है, विशेषता बताई गई है, तो इसमें भी कौन सा समास है, कर्मधारय समास है। अब देखिए किसी भी शब्द में किसी की विशेषता बताई गई हो तो उसमें कौन सा समास आएगा, कर्मधारय समास आएगा। गजानन या फिर नील कमल। अब देखिए नीला है जो कमल, अब इसमें भी विशेषता बताई गई है तो समास देखिए कर्मधारय समास किसमें है? गजानन में। ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। गज है आनंद जिसके, यानी बड़े हैं नयन जिसके, ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, किस विकल्प में द्वंद्व समास नहीं है? आपको बताना है कौन से विकल्प में द्वंद्व समास नहीं है। दाल भात, इसमें कौन सा समास है? देखिए दाल भात में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। भूत प्रेत, इसमें भी कौन सा समास है? द्वंद्व समास है, यानी दोनों पद क्या इसमें प्रधान है। शुभ अशुभ, शुभाशुभ का देखिए समास विग्रह करेंगे तो क्या आएगा? शुभ और अशुभ, ये इसका समास विग्रह आएगा। शुभागमन, शुभ के लिए आगमन, ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा, इसमें द्वंद्व समास नहीं है। नेक्स्ट है question number nine. Question number nine है कि शब्द में अव्ययी भाव समास नहीं है। आपको बताना है अव्ययी भाव समास नहीं है। अव्ययी भाव समास देखिए होता क्या है, यानी जिसमें क्या हो, जिसमें क्या हो, कोई भी आगे अवयव लगा हो उसमें कौन सा समास होता है? अव्ययी भाव समास होता है। जैसे आमरण, इसमें देखिए आ इसमें क्या है? अवयव है। यथा साध्य में कौन सा देखिए अवयव है? यथा इसमें अवयव है, यानी साध्य के अनुसार। नेक्स्ट है सरम साध्य। सरम साध्य में देखिए अव्ययी भाव समास नहीं है। जो सरम साध्य है इसमें अव्ययी भाव समास नहीं है। आ जन्म में देखिए आ अवयव आ रहा है तो इसमें कौन सा समास है? अवयव है। तो ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा श्रम साध्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दस, मुनि श्रेष्ठ शब्द का उचित समास विग्रह क्या होगा? मुनि श्रेष्ठ शब्द दे रखा है और इसका समास विग्रह क्या होगा ये आपको बताना है। मुनि है जो श्रेष्ठ, या फिर मुनियों में सबसे श्रेष्ठ है जो, मुनियों में श्रेष्ठ या मुनियों का श्रेष्ठ, तो मुनि श्रेष्ठ का उचित समास विग्रह क्या होगा? मुनियों में श्रेष्ठ, ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, इनमें से कौन सा सामासिक पद सही नहीं है? लंबा है उदर जिसका। अब देखिए समास विग्रह आपको दे रखा है और समास किया हुआ है और इसमें बताना है किसका समास विग्रह सही नहीं है। लंबा है उदर जिसका क्या होता है? विष्णु। विष्णु होता है क्या? लंबा है उदर, उदर मतलब पेट, उदर का मतलब क्या होता है? पेट। अब देखिए लंबा उदर किसका होता है? किसका होता है? गणेश का होता है। किसका होता है? गणेश का होता है। इसे क्या बोलते हैं? देखिए लंबोदर भी इसे बोलते हैं, लंबोदर।
एक है चक्र को धारण करने वाला चक्रधर, ये तो सही है। मन से गढ़ा हुआ मन गढ़ंत, यानी कोई भी बात मन से गढ़ ली जाती है, यानी मन से बना ली जाती है, वो क्या होती है? मन गढ़त बात होती है। कर्म के अनुसार यानी यथाक्रम, तो ऑप्शन एक राइट आंसर होगा। देखिए लंबा है उधर जिसका विष्णु की जगह क्या आएगा? भगवान गणेश आएगा। ऑप्शन देखिए एक राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह है, शक्ति के अनुसार का सामासिक पद क्या है? शक्ति के अनुसार का सामासिक, अब किसी में भी आ जाए के अनुसार, के अनुसार कोई भी शब्द आपको दे रखा है तो इसमें समास क्या होगा? समास के आगे देखिए समास पद में लगा होगा यथा, तो इसमें कौन सा राइट आंसर होगा? शक्तिमान, शक्तिपुंज, शक्तिशाली या फिर यथाशक्ति। तो राइट आंसर क्या होगा? देखिए के अनुसार आपको दिखाई दे तो आपको यथा लगा हुआ ऑप्शन करेक्ट करना है, यथाशक्ति। ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। देखिए गाइज आपको क्वेश्चंस के माध्यम से ही बताएँगे कि इसमें समास कौन सा है और समास विग्रह किस प्रकार होगा, क्वेश्चंस के माध्यम से आपको बताएँगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा सामासिक पद सही नहीं है? कौन सा सामासिक पद सही नहीं है? मन से चाहा, मन से चाहा का क्या होगा? मन चाहा होगा। और रसोई के लिए घर को क्या बोलते हैं? रसोई घर बोलते हैं। मन से चाहा को मन चाहा। देश के लिए प्रेम, देश के लिए प्रेम को, को क्या बोलते हैं? देश प्रेमी बोलते हैं, देशभक्ति नहीं बोलते। ऋण से मुक्त को क्या बोलते हैं? ऋण मुक्त बोलते हैं। तो ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। देश के लिए प्रेम की का क्या आएगा? देखिए देश प्रेमी आएगा, देश प्रेमी आएगा, ना कि देशभक्ति आएगा। वो तो होगा देखिए देश के लिए भक्ति, देशभक्ति का होगा देश के लिए भक्ति, तो ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चार, किस विकल्प में समास विग्रह नहीं है? किसमें समास विग्रह नहीं है? घुड़सवार, घोड़े पर सवार। घुड़सवार का क्या होगा? घोड़े पर सवार। देखिए ये तो सही है इसमें। दही बड़ा, दही बड़ा का देखिए क्या होगा समास विग्रह? दही में डूबा हुआ बड़ा। क्या होगा? दही में डूबा हुआ बड़ा।
दही में डूबा हुआ बड़ा होगा किसका? दही बड़ा का। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री, मुख्य है जो मंत्री, ये भी सही है। हंस वाहिनी, हंस है वाहन जिसका, किसका वाहन है हंस? माता सरस्वती का कौन सा वाहन है? हंस देखिए वाहन है। तो राइट आंसर क्या होगा? इसमें पूछा गया है समास विग्रह किसका सही नहीं है, तो घोड़े पर सवार का क्या होगा? घुड़सवार। दही में, दही का बड़ा का देखिए दही बड़ा नहीं होगा, इसमें होगा दही में डूबा हुआ बड़ा, तो ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह पंद्रह, किस विकल्प में समास विग्रह सही नहीं है? जलवायु, जल और वायु, दस, दसानन, दस है जो आनंद, आजीवन, जीवन पर्यंत, सूत पुत्र, सूत का पुत्र। तो इसमें करेक्ट क्या होगा? समास विग्रह किसका सही नहीं है यह आपको बताना है। जलवायु का देखिए राइट है, जल और वायु। दसानन का देखिए क्या होगा? दस है आनंद जिसके, इसमें होगा दस है आनंद जिसके। आनंद का अर्थ क्या होता है? हाथ। आनंद का अर्थ क्या होता है? हाथ। अब दस हाथ किसके होते हैं? रावण के होते हैं। दस है आनंद जिसके। समास कौन सा है? देखिए इसमें बहुव्रीहि समास है गाइज। कौन सा समास है इसमें? बहुव्रीहि समास है। तो यह है दस है जो आनंद नहीं होगा, इसमें बहुव्रीहि समास होगा, दस है आनंद जिसके। आजीवन का सही है देखिए जीवन पर्यंत, इसमें अव्ययी भाव समास है, इसमें द्वंद्व समास है। और सूत पुत्र में देखिए कौन सा समास है? इसमें है कर्मधारय, देखिए इसमें तत्पुरुष समास इसमें है सूत पुत्र। तो ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह, शिवार्पण शब्द में कौन सा समास है? शिवार्पण शब्द में कौन सा समास है ये आपको बताना है। शिवार्पण का आप समास विग्रह कीजिए। सबसे पहले शिव के लिए अर्पण, शिव के लिए अर्पण। तो देखिए इसमें कारक चिन्ह आ रहा है संप्रदान, देखिए संप्रदान तत्पुरुष समास इसमें होगा क्योंकि इसमें के लिए कारक चिन्ह आ रहा है। तो इसमें समास कौन सा होगा? बहुव्रीहि, तत्पुरुष, कर्मधारय या फिर अव्ययभाव। तो इसमें समास होगा, देखिए के लिए कारक चिन्ह आ रहा है तो तत्पुरुष समास इसमें होगा। कोई भी शब्द आपको दे रखे तो उसमें आपको क्या करना है? समास पद यानी समास विग्रह उसका करना है। तो ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह, इनमें से किस समास के पदों में विशेषण, विशेष्य या उपमेय उपमान का संबंध होता है? किस समास के पदों में विशेषण, विशेष्य या उपमेय उपमान का संबंध होता है? किसमें होता है? तत्पुरुष में, कर्मधारय में, द्विगु में या फिर द्वंद्व समास में? तो किसमें होता है? देखिए अभी बताया था कि विशेष विशेषण या फिर किसी की विशेषता बताई जाए तो कौन सा समास होगा? उपमेय उपमान की बात की जाए, विशेषण विशेष्य की बात की जाए तो कर्मधारय समास यहाँ होगा। ऑप्शन टू राइट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द अपादान तत्पुरुष समास के हैं? कौन से चार आपको विकल्प दे रखे हैं, इनमें बताना है सभी शब्द अपादान तत्पुरुष के कौन से, देखिए इसमें ऑप्शन में है। अपादान तत्पुरुष की पहचान क्या होती है? अपादान की पहचान होती है से अलग होना। से इसमें देखिए कारक चिन्ह आता है और भाव किसका होता है, यानी किसी से अलग होना। जैसे पद उचित, पद पद उचित और देश निकाला, यानी देश से निकाला, ये तो देखिए अलग हो गया, लेकिन पद के लिए उचित तो इसमें तो देखिए अपादान तत्पुरुष नहीं है। पथ भ्रष्ट यानी पथ से भ्रष्ट, पथ के पथ से अलग होना, और विद्यालय यानी विद्या के लिए आलय, या फिर विवाहेतर यानी विवाह के लिए तैयार, राजा के लिए राजा की देखिए माता, वन के लिए वास, या फिर दयाद्र। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? देखिए पद, पद से उचित, देखिए इसका पदच्युत का देखिए समास विग्रह होगा पद से उचित और देश से निकाला, तो ऑप्शन एक राइट आंसर होगा। अपादान तत्पुरुष का है पद, पदच्युत और देश निकाला, ऑप्शन एक करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पाँचों तंत्रों का समाहार विग्रह का सही समास क्या होगा? पाँचों तंत्रों का समाहार अभी देखा था, पाँचों तंत्रों का समाहार देखिए क्या होगा, पंचतंत्र। क्या होगा इसमें? पंचतंत्र इसमें होगा, पंच तंत्र इसमें होने वाला है। देखिए समास इसका पाँचों तंत्रों का समाहार क्या होगा, पंचतंत्र। ऑप्शन है फोर राइट आंसर होगा। और इसमें समास कौन सा है गाइस, ये आपको कमेंट बॉक्स में देना है। पाँचों तंत्रों का समाहार में देखिए समास कौन सा होगा, इसमें समास होगा द्विगु समास। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बीस, जिस समास में दोनों पदों की प्रधानता होती है, वह कौन सा समास कहलाता है? जिस समास में दोनों पदों की प्रधानता होती है, वह कौन सा समास कहलाता है? अभी बताया था, देखिए कौन सा समास कहलाता है। दोनों पदों की प्रधानता कौन से समास में होती है? द्वंद्व समास में होती है। ऑप्शन है टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, देखिए। मेघाच्छादित सामासिक पद में कौन सा समास है? मेघाच्छादित सामासिक पद में कौन सा समास है, ये आपको बताना है। मेघाच्छादित देखिए समास विग्रह कीजिए इसका, मेघ से मेघ से आच्छादित, इसका समास विग्रह होगा मेघ से आच्छादित। तो इसका, इसमें समास कौन सा होगा? से इसमें कारक चिन्ह आ रहा है तो समास कौन सा है? करण तत्पुरुष समास इसमें होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बाईस, बलि दे बलि वेदी में कारक की दृष्टि से कौन सा समास है? बलि वेदी में कारक की दृष्टि से कौन सा समास है? देखिए इसका समास विग्रह क्या होगा? बलि वेदी का, बलि के लिए, बलि के लिए वेदी, इसका देखिए समास विग्रह होगा। तो इसमें समास कौन सा होगा? के लिए के लिए कौन सा देखिए कारक चिन्ह आता है? के लिए के लिए कौन सा देखिए आएगा? संप्रदान इसमें आएगा। ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। संप्रदान के लिए कौन सा कारक चिन्ह आता है? के लिए आता है। ऑप्शन तीन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेईस, हस्तलिखित शब्द, हस्तलिखित शब्द का सही समास विग्रह क्या होगा? इन चारों में से बताना है हस्तलिखित शब्द का सही समास विग्रह क्या होगा। हस्तलिखित का समास विग्रह होगा, देखिए हस्त से निर्मित किया हुआ या फिर हस्त द्वारा लिखा हुआ, हस्त पर लिखा हुआ या फिर हस्त और लिखित। तो हस्तलिखित का सही समास विग्रह होगा गाइज हस्त द्वारा लिखा हुआ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, सिंह रूपी नर विग्रह में निर्मित समास कौन सा है? सिंह रूपी नर का देखिए समास कौन सा होगा? यह आपको समास विग्रह दे रखा है सिंह रूपी नर, इसमें समास बताना है कौन सा समास होगा।
सिंह रूपी नर का समास विग्रह होगा। देखिए समास इसमें होगा सिंह नर, नरसिंह, नरसिंहा या फिर सिंहानार, इन चारों में से बताना है। सिंह रूपी नर का समास क्या होगा? नरसिंह, इसमें ऑप्शन टू राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है। देखिए यथाशक्ति शब्द में कौन सा समास है? यथाशक्ति शब्द का सबसे पहले समास विग्रह आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और इसमें बताना है समास कौन सा होगा, अव्ययीभाव या फिर कर्मधारय, तत्पुरुष या फिर द्विगु समास। तो कौन सा समास होगा यथाशक्ति शब्द में? इसका समास विग्रह होगा शक्ति के अनुसार। शक्ति के अनुसार इसका समास विग्रह होगा। तो ये किसमें आता है? जो भी अवयव आपको दे रखा है यथा, ये किसमें आता है? अव्ययीभाव समास में आता है। ऑप्शन एक राइट आंसर होगा। तो सभी को बताना है देखिए कैसा लगा आज का सेशन, सेशन कैसा लगा बताइए। आपके देखिए क्वेश्चन से क्या समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। और सेशन को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और सभी को सेशन को लाइक करना है और आपके फ्रेंड्स के साथ सेशन को शेयर भी ज़रूर करना है। गाइस सेशन को लाइक ज़रूर करके जाना है आपको। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि डेली नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं देखिए नेक्स्ट सेशन में।